हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पराग बुटिक पर दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन का बटन दबाईए आल के अप्शन के साथ ताकि आने वाले वीडियो की गले और बुलाउस के गले में क्या परिवर्तन आता है बुलाउस के गले डिजाइन में कभी भी 6 और 7 इंज के नहीं चलते हैं बुलाउस के गले हमेशा चलते हैं 8-10-12 इस प्रकार से गले चलते हैं तो 8-10-12 जब गले आप कटिंग करेंगे तो आपको किस प्रकार से उन गलों की चोड़ाई रखनी है उन गलों की ड्राइंग करनी है इस वीडियो में आप पूरा समझ सकते हैं यह देखिए यह मैंने रखा है बुलाउस का गला ठीक है अब देखिए यह सूट का गला है तो हम इस गले को यहां पर ऐसे रख लेंगे और यहां लगाते हैं निसान यदि हमारा ये सूट का गला होता, तो हम cutting करते ऐसे, देखिए एक ही गला में इस प्रकार से सूट के गले से convert करूँगा, बाकी सभी गले आपको direct cutting करना, मैं सिखाऊंगा कि blouse में किस प्रकार से गले होते हैं cutting, तो देखिए सबसे पहले, यहाँ पर जैसे कि यह हमारा सबादो एक पाइंट याने पोने पाच इन चोड़ा, और यहाँ से हम नापे लेंगे, इस प्रकार से हमें 10 इंज गला रखना है, तो हम इसे cutting करेंगे, साड़े 10 पर, यहाँ पर, ठीके, यदि यह गला ऐसे नापेंगे आप, तो यह 11 हो जाएगा, और ऐसे नापेंगे, तो साड़े 10, यह मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ, देखिए, एक मार्किंग हम लगा लेंगे यहाँ पर, जब आप बुला उसका गला cutting करेंगे, तो आपको इस तरह एक इंज नीचे जादा रखना है, और उपर एक इंज कम, और इस तरह से लगाना है निशान, ठीक है, यह आपको समझ में आ गया होगा, अब हम क्या करेंगे, जैसे नीचे से, यह जो ड्राइंग हमने करी, यहाँ पर कितनी करी हुई है, देखिए, सवा दो, तो हम इसी प्रकार से, यहाँ पर ड्राइंग कितनी करेंगे, साड़े, तीन इंज करीब, ऐसे, तो इस ड्राइंग को आप, यहाँ से, इस प्रकार से, मिला दीजिए, ठीक है, ऐसे, अब इस ड्राइंग को आप, ऐसे घुमा कर, ऐसे मिला देंगे, तो यह हो जाएगा हमारे blouse का गला समझ गए होंगे आप जब blouse का गला बनाएंगे तो आप इस परकार से बनाएंगे और यदि आप चोड़ा गला पहनना चाहते हैं तो चोड़ा गला भी आप कर सकते हैं यहाँ पर ऐसे ठीके? इस परकार से तो ये परिवर्टन आता है सूट के गले में और बुलाउस के गले की कटिंग पर तो देखिए आपको समझ में आ गया होगा मैं अगला गला आपको और कटिंग करके दिखाता हूँ तो ये पहला गला है मेरा बुलाउस का बुलाउस का गला ऐस प्रकार से बनेगा यहाँ पर एक बिल्लाज चोड़ा याने लगबग 8 इंच अब इसी प्रकार से आप यहाँ रखेंगे अब इसे भी क्या करेंगे उपर की तरफ रखेंगे आप अब दो और एक पाइंट याने यहाँ तक यह देखिए इस जगे और लंबाई में कितना रखेंगे हम लंबाई में रखेंगे इसे भी साड़े 10 इंच ठीक है अब इस गले की हमें कटिंग करना है हम इस गले को कटिंग करेंगे मटका गला यह देखिए साड़े दस पर हमने इसको निसान लगाया है और अब हम इस पर कटिंग करेंगे मटका गला ऐसे निसान लगा लेते हैं और यहाँ पर कितना रखेंगे हम रखेंगे साड़े तीन इंच और यहाँ से इस प्रकार से ड्राइंग निकालते हुए इस प्रकार से ड्राइंग निकालते हुए ऐसे घुमा देंगे तो यह हो जाएगा हमारा मटका गला ठीक है तो इस मटके गले की भी हम कर देते हैं कटिंग यह देखिए इस प्रकार से यह दोस्तों आपको ध्यान देना है कि बलाउस के गले में और सूट के गले में क्या परिवर्थन होता है अब देखिए यह हो गया इस प्रकार से यह मटका गला अब मैं आपको तीसरा भी गला कटिंग करना सिखा देता हूँ जैसे सवादो और एक पाइंट यहाँ पर रखा हमने इस प्रकार से और यहाँ रखेंगे हम साड़े दस पर इसी प्रकार से अब इस पर हम केसे कटिंग करेंग गला इस पर हम गला कटिंग करेंगे इस तरह से ठीके यहाँ लग जाएगी हमारी डोरी ठीके और यहाँ से गला के इस प्रकार से कटिंग करेंगे हम ऐसे ठीके और यहाँ से ऐसे निकाल कर हम यहाँ आ जाएगे ठीक यहाँ पर डोरी लग जाएगी इस पर लेश लग जाएगी तो यह गला बहुती सुन्दर हो सकता है और चाहो आप तो इस गले को आप यहाँ से लेकर इस प्रकार से भी ड्राइंग कर सकते हैं ठीके इस प्रकार से यह हमारा कट गया तीसरा गला और तीसरा गला कटिंग कर दिये हमने तो अब यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसे यह घूम रहा है ऐसे हमें नहीं घूमाना है जैसे हम साधारन गले में हम जैसे गला घूमता इसे घूमा देते हैं इस पर आपको नहीं घुमाना है इस पर आप कैसे कटिंग करेंगे यह देखिए इस पर भी यहां लगेगी डोरी यह देखिए इसी प्रकार से यह हमारा हो गया तीसरा गला अब मैं आपको परिवर्तन करके बताता हूँ बुलाउस के गले में हम जिस तरह से पेटार ना लगाते हैं इसे देखिए मैंने यहां रख लिया अब हम इसमें कौन सा गला कटिंग करने वाले हैं जिस प्रकार से हम पेठेनी बॉर्डर की कटिंग करते हैं उसी प्रकार तो पेठेनी बॉर्डर की जिस प्रकार कटिंग करते हैं कैसे बनाएंगे हम यह देखिए यह रखा मैंने सबादो एक पैंट यहां पर भी ले लिजिए सबादो एक पैंट और गले की लंबाई हमारी होगी साड़े 10 इंच अब यह मैं पेठेनी साड़ी की बॉर्डर लग आने वाला हो तो उसे कैसे काटेंगे हम यहां से लिजिए ऐसे ठीके और आप अच्छी तरह से इसकी ड्राइंग कर सकते हैं यह देखिए हो गई अब हमें क्या करना है यहां पर लगाना पैठेनी बॉर्डर की डिजाइन तो हम एक इंच एक पाइंट बाहर से निसान लग इसी प्रकार से आप पूरी ड्राइंग यहां पर उतार दीजिए ऐसे हैं यह आप चाहो तो इस पर direct बाडर लगाकर उपर पलटा सकते हैं और नहीं तो इस गले को पहले पलटा लिजिए और फिर यहां पर बाडर लगाकर इसे कटिंग कर लिजिए तो फिर यहाँ पर जब आप बॉर्डर लगाएंगे तो इस तरप कपड़ा दबाओ के लिए बाहर छोड़ना होगा और कपड़ा दबाओ के लिए बाहर नहीं छोड़ेंगे तो फिर आपको क्या करना होगा एक गला और एस्ट्रा cutting करना होगा तो ये दो सर्थ है इसकी दोनों में से आपको जो आसान लगे उसे कर लीजिएगा और बॉर्डर वाले गले भी यहाँ पर बनाना आप सीख सकते हैं यह हो गए यह गले हमारे पैचवर्क के लिए तो पैचवर्क वाले गले भी आप इस प्रकार से कटिंग कर सकते हैं और यहाँ लगा सकते हैं डोरी तो अब मैं एक और गला आपको cutting करके बता देता हूँ यह रखा मैंने canvas ठीक अब इसे हम cutting करेंगे नए गले के रूप में तो केसे करते हैं गले की design देखिए आपने देखा होगा कई बार हम लोग गले की design बनाते हैं आप देखते होगे इस प्रकार से धाई इंच पर रखा यहां से रखा मैंने साड़े दस इंच पर अब हम यहां पर क्या करेंगे हम यहां पर करेंगे सबसे पहले अंदर patchwork की design और फिर सिधे गोल गले की design तो केसे करेंगे यहाँ पर से इस प्रकार से यह हो गया यह निकाला हमने और यहाँ से यहाँ से ऐसे ठीक है दोस्तो यह हमने गला बना लिया है इस पर हम लगाएंगे बॉर्डर तो बॉर्डर केसी लगाएंगे आप देखिए आप जिसे यहाँ से हमने निकाला गला कितना है सवाइंच ठीक तो सवाइंज गला निकाल कर हम ऐसे ठीक है देख रहे आप ऐसे निकल जाएंगे ठीक है यह होगे हमारा गला यहाँ पर लगा देंगे हम बॉडर और यह गला काट लेंगे बाहर से गोल और पहले गोल गला पलटा लेंगे और फिर यहाँ से जो बॉडर लगाएंगे हम तो इस बॉर्डर का गला अलग पलड जाएगा कितना आसान है बनाना मैं जहां तक समझता हूँ आपने समझ लिया होगा कि बॉर्डर, पेठेनी बॉर्डर के गले, बुलाऊस के गले और सूट के गले में क्या परिवर्तन है और दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा जा हुआ है